दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि हमारे DD Free Dish के HD set top box के अंदर हमको कौन सी LNB frequency डालनी चाहिए ताकि हमारे सेटअप बॉक्स के अंदर दोस्तों यहां पर ज़्यादा से ज़्यादा चैनल ऐड हो सकें। तो यहाँ पर दोस्तों अभी आप देख पा रहे होंगे मेरे सेटअप बॉक्स के अंदर टोटल स्कैनिंग के अंदर 182 यहाँ पर चैनल स्कैन हो पाए हैं। तो आपको अपने सेटअप बॉक्स के अंदर, आपको अपने HD set top box के अंदर कौन सी LNB frequency डालनी चाहिए ताकि दोस्तों आपके सेटअप बॉक्स के अंदर भी यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा चैनल ऐड हो सकें। तो इसकी complete और सही जानकारी इस video में मैं आपको देने वाला हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको दो तरीके बताने वाला हूँ, तो video को complete देखिएगा ताकि दोस्तों आपको complete और यहाँ पर सही जानकारी मिल सके। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ से थोड़ा बैक चलते हैं और आपको बताते हैं कि फ़िलहाल मुझे यहाँ पर कौन कौन से चैनल देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं DD Free Dish के HD set top box के अंदर मुझे यहाँ पे टोटल 182 यहाँ पर चैनल देखने को मिल रहे हैं। तो इसके लिए दोस्तों हमें सिंपली क्या करना है, रिमोट का मेन्यू बटन प्रेस करना है। और चलिए मैं आपको बारी बारी से स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर सारी की सारी जानकारी दे देता हूँ कि हमारे जो HD set top box होता है उसके अंदर हमको क्या क्या सेटिंग्स करनी होती है। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर आप देख लीजिए जो सबसे ऊपर सैटेलाइट है, तो यहाँ पर इसका मतलब होता है कि दोस्तों इसमें जाकर के हम किसी भी अपने DD Free Dish के या फिर किसी भी सैटेलाइट को जो है यहाँ पे जोड़ सकते हैं, उसको यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे DD Free Dish के इस सैटेलाइट को मैंने यहाँ पे ऐड कर रखा है। तो यहाँ पे सिंपली हम किसी सैटेलाइट को ऐड कर लेते हैं सबसे पहले, और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एंटीना सेटअप में हमको एंटीना सेटिंग्स करनी होती है, यहाँ पे कुछ फ्रिक्वेंसियाँ वगैरह डालनी होती है, कुछ सेटिंग करनी होती है। तो इसके लिए दोस्तों हमें क्या करना है कि सबसे पहले हमारे सैटेलाइट के अंदर यहाँ पे नीचे जो LNB frequency का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे दोस्तों खास तौर से आपको ध्यान रखना पड़ता है ताकि हमारे सेटअप बॉक्स के अंदर जो है ज़्यादा चैनल यहाँ पे ऐड हो सकें। अगर गलती से दोस्तों हमने यहाँ पर जो है इस तरह की फ्रिक्वेंसियाँ यूज कर ली, जैसे कि इक्यावन पचास हैं या फिर फाइव सेवन फाइव जीरो हैं या फिर फाइव नाइन फाइव जीरो हैं या फिर बहुत सारी यहाँ फ्रिक्वेंसी जैसे कि नौ हज़ार सात सौ पचास हैं या फिर दस हज़ार हैं, दस हज़ार पचास हैं, दस हज़ार चार सौ पचास हैं, दस हज़ार छः सौ, इस टाइप की अगर फ्रिक्वेंसी यूज कर ली तो दोस्तों यहाँ पर हमारे सेटअप बॉक्स में ज़्यादा चैनल ऐड नहीं हो पाएंगे और काफ़ी कम दोस्तों यहाँ पर चैनल हमको देखने को मिलेंगे। तो इसके लिए दोस्तों हमको क्या करना है कि यहाँ पर जो है LNB frequency के अंदर हमेशा हमको यूनिवर्सल फ्रिक्वेंसी ही यूज करनी है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे यूनिवर्सल में ये भी यूनिवर्सल ही है होने को तो, लेकिन दोस्तों ये हमको यूज नहीं करनी है। ये जो चार फ्रीक्वेंसी यहाँ पर दे रखी हैं इनमें से ही दोस्तों हमें एक फ्रीक्वेंसी यहाँ पे यूज करना होगा। और सबसे बढ़िया दोस्तों आप इस फ्रीक्वेंसी को यूज कीजिए 9750 से 10600, ताकि दोस्तों आपके सेटअप बॉक्स के अंदर वो सारे के सारे चैनल स्कैन हो जाएँ जो कि हमारे DD Free Dish के द्वारा हमको प्रोवाइड कराए जाते हैं। बाकी दोस्तों नीचे जो ट्रांसपोंडर है इसको आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली जो जब हम स्कैनिंग करेंगे ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। और यहाँ पर स्कैनिंग के समय दोस्तों यहाँ पे डीसीक्यूसी का भी हमको ध्यान रखना होता है कि अगर आपने डीसीक्यूसी नहीं लगाया तो डिसेबल रखना है सिंपली, इसको मोटर नहीं लगाया तो इसको भी आपको ऑफ रखना है। और पोलरिटी यहाँ पे दोस्तों आप ऑटो करके रखिए ताकि दोस्तों यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो है वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल ऑटोमेटिकली ये ले लेगा। तो ये सेटिंग यहाँ पे करना होता है HD set top box के अंदर।
इसके अलावा दोस्तों मैं आपको नीचे भी कुछ और बता देता हूँ कि हमें क्या-क्या यहाँ पे करना चाहिए। तो यहाँ पे सिंगल सैटेलाइट सर्च में चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सबसे पहले हमको करना क्या होता है कि सैटेलाइट को सिलेक्ट करना होता है। इसके बाद में यहाँ पे फ्री टू एयर ओनली है, उसमें हमें यस और नो का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे हम यस करके चैनल स्कैन करते हैं। स्कैन चैनल में भी दोस्तों हमें यहाँ पे TV channel, radio channel, TV plus radio option मिलता है। और स्कैन मोड में आप यहाँ पे देख लीजिए कि अगर आपने जो है आपके सेटअप बॉक्स में DD Free Dish के कोई भी चैनल नहीं है, आपने अभी हाल ही में DD Free Dish का सैटेलाइट आपके सेटअप बॉक्स में ऐड किया है और आप पहली बार स्कैनिंग कर रहे हैं, तो आपको कभी भी यहाँ पे ऑटो स्कैन नहीं करना चाहिए, आपको कभी भी यहाँ पे प्रीसेट स्कैन नहीं करना चाहिए, आपको सिंपली यहाँ पे ब्लाइंड स्कैन करना चाहिए। लेकिन दोस्तों अगर आपके सेटअप बॉक्स में पहले से ही DD Free Dish के चैनल मौजूद हैं और आप उसी के ऊपर जो है रिट्यून करना चाह रहे हैं, उसको स्कैन करना चाह रहे हैं किसी अदर चैनल्स को अगर कोई आगे है, तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे ऑटो स्कैन करके रखना है। तो इस सेटिंग का आप ध्यान रख लीजिएगा। उसके बाद में सिंपली यहाँ पे सर्च पे आना है, रिमोट का ओके बटन दबाना है, तो जो भी चैनल होंगे हमारे सेटअप बॉक्स के अंदर वो सारे के सारे दोस्तों यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पर थोड़ा बैक चलते हैं और कुछ और सेटिंग हम आपको यहाँ पे बता देते हैं। तो मल्टी सैटेलाइट में दोस्तों आपको क्या करना होता है यहाँ पे कि अगर आप एक साथ जो है सारे के सारे सैटेलाइट को स्कैन करना चाह रहे हैं, यानी कि आपके सेटअप बॉक्स के साथ में आपने बहुत सारी डिशें लगा रखी है, बहुत सारे सैटेलाइट अलग अलग एंगल पे आपने कनेक्ट कर रखा है, तो ये एक साथ स्कैनिंग करने के लिए है, तो इसका कोई ख़ास यहाँ पे यूज नहीं है। और टीपी लिस्ट में भी दोस्तों आपको यहाँ पे खास यूज़ नहीं है। अगर आपके डिश सेट नहीं है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको यहाँ पे फ्रीक्वेंसी डालनी होती है और फिर आपको डिश सेट करना होता है, यहाँ पे सिग्नल लेकर के आना होता है। अगर आपके डिश सेट है पहले से तो आपको यहाँ पे जाने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली ये फ्रीक्वेंसियाँ अपने सेटअप बॉक्स में ऐड हो जाती है। तो सिंपली आपको क्या करना है, सबसे पहले एक सैटेलाइट ऐड करना है, एंटीना सेटिंग जैसे मैंने आपको बताई है वैसे करनी है, और इसके बाद में यहाँ पर सिंगल सैटेलाइट पे आना है और सिंपली ये सेटिंग जो मैंने बताई है वैसे करनी है और सिंपली आपको सर्च पे आना है और रिमोट का ओके बटन दबा देना है। तो अगर जो मैंने सेटिंग बताई है इसी तरीके से जो आप जो है यहाँ पे अपने DD Free Dish को स्कैन करेंगे तो दोस्तों आपके सेटअप बॉक्स में वो सारे के सारे चैनल ऐड हो जाएंगे जो कि DD Free Dish के द्वारा प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं एक सौ बयासी टोटल मुझे चैनल यहाँ पे मिल चुके हैं DD Free Dish के इस एंगल पे। और इसी तरीके से दोस्तों अगर आप ऑटो स्कैनिंग करते हैं अपने एच डी सेटअप बॉक्स को तो आपके सेटअप बॉक्स के अंदर भी दोस्तों यहाँ पर सारे के सारे चैनल ऐड हो जाएंगे। तो चलिए हम यहाँ से बैक चलते हैं और चैनल लिस्ट यहाँ पे देख लेते हैं। तो इधर दोस्तों आप देख सकते हैं दूरदर्शन के काफ़ी सारे चैनल हैं और एच डी क्वालिटी में भी दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे चैनल हमको मिल जाते हैं, जैसे कि डीडी राजस्थान वगैरह हैं। और इधर चलते हैं दूरदर्शन के काफ़ी सारे चैनल हैं और इधर एच डी क्वालिटी में काफ़ी सारे चैनल मिलते हैं, जैसे स्वदेश न्यूज़ हैं, के बी एस वर्ल्ड हैं, ऐसे काफ़ी सारे चैनल मिलते हैं। और इधर भी आप देख सकते हैं दूरदर्शन के काफ़ी सारे चैनल हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं समय, और इधर आप देख सकते हैं यहाँ पर आस्था भजन भी हमको मिल जाता है। और इधर आप देख सकते हैं यहाँ पे दूरदर्शन के चैनल हैं और इधर और चलते हैं आगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अटरंगी चैनल जो कि DD Free Dish पे अभी ऐड हुआ है हाल ही में, और बी फोर यू प्लस यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इधर आगे चलते हैं तो यहाँ पे न्यूज़ के काफ़ी सारे चैनल मिल जाते हैं। इसके अलावा म्यूजिक के चैनल हमको मिल जाते हैं, जैसे बी फोर यू म्यूजिक हैं, एम टी बीट्स हैं। और आगे चलते हैं दिनचाक टू यहाँ पर मिलता है, पॉपकॉर्न मूवीज़ मिलता है, स्टार उत्सव मूवीज़ मिलता है, सोनीवा यहाँ पर हमको मिलता है। और आगे चलते हैं इधर तो इधर हमको जी अनमोल सिनेमा मिल जाता है और स्टार उत्सव मूवीज़ यहाँ पर हमको मिलता है। और आगे चलते हैं इधर आप देख सकते हैं आस्था, फिल्मेची Bhojpuri, B four you Kadak, big magic और रिश्ते सिनेप्लेक्स, दंगल। और इधर आप देख सकते हैं F G cool, gold mines, the Q यहाँ पर हमको मिलता है, सिनेप्लेक्स बॉलीवुड यहाँ पर मिलता है, गोल्ड माइन बॉलीवुड यहाँ पर मिलता है, दंगल टू यहाँ पर मिलता है। और इधर संसद टीवी के नाम से कुछ चैनल मिलते हैं, समराव टीवी यहाँ पर मिल जाता है, स्पोर्ट का यहाँ पर चैनल मिलता है, स्पोर्ट एटीन खेल, फ़कत मराठी यहाँ पर मिलता है। और इधर चलते हैं यहाँ पर वैदिक हमको मिल जाता है, बी फोर यू मूवीज़ यहाँ पर मिलता है, बी फोर यू भोजपुरी यहाँ पर मिलता है। और इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं गोल्ड माइन भोजपुरी यहाँ पर मिलता है। और इधर एफ जी मूवीज़ मिल जाता है। और दूरदर्शन के काफ़ी सारे चैनल यहाँ पे मिलते हैं, सो बॉक्स यहाँ पे मिलता है, सन मराठी यहाँ पे मिलता है और डीडी नेशनल यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे वंदे गुजरात के चैनल हैं। और इधर आपको जी के काफ़ी सारे यहाँ पे चैनल मिलते हैं न्यूज़ के, जैसे कि जी यू पी यू के हैं, जी ट्वेंटी फोर कलक हैं, जी राजस्थान न्यूज़ हैं, जी ट्वेंटी फोर तास हैं, जी पंजाब हरियाणा हैं, जी एम पी छत्तीसगढ़ हैं, जी सलाम हैं, जी बिहार झारखंड हैं, जी दिल्ली एन सी आर हरियाणा यहाँ पे हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप अगर अपने सेटअप बॉक्स के अंदर सेटिंग करके सही तरीके से ऑटो स्कैन करते हैं तो आपके सेटअप बॉक्स में भी दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे चैनल ऐड हो जाएंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा ताकि दोस्तों ये वीडियो उनके भी काम आ सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आगे एक नेक्स्ट वीडियो में।